दोस्तों, अगर आप एयरटेल का सिम यूज़ करते हैं और रिसेंटली आपने एक नया फ़ोन परचेज किया है या फ्यूचर में आप एक नया फ़ोन परचेज करने वाले हैं और आप चाहते हैं कि जो आपका एयरटेल का फिजिकल सिम है, आप इस प्रकार से देख सकते हैं, ये रहा फिजिकल सिम और आप इसको इस सिम में कन्वर्ट करना चाहते हैं और अपने नए फ़ोन में आप उसको यूज़ करना चाहते हैं, तो कैसे आप ये कर सकते हैं और क्या प्रोसेस रहने वाला है, आज इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट बताने वाला हूं और स्टेप बाय स्टेप लाइव मैं आपको करके भी दिखाऊंगा। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप सच में अपने एयरटेल के फिजिकल सिम को इस सिम में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा आप कंप्लीट देखिएगा और इस वीडियो को देखने के बाद आप भी अपने सिम को इस सिम में कन्वर्ट कर पाएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, शेयर करिएगा दोस्तों के साथ और चैनल पर दोस्तों आप नए हैं तो मेक श्योर नीचे आपको रेड कलर का बटन दिखेगा, उस पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेगा। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहली बात तो यह है दोस्तों कि अगर आप अपने एयरटेल के फिजिकल सिम को esim में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो कन्वर्ट करने से पहले आपको ये देखना होगा कि जो आपका एयरटेल का नंबर है वो आपके ईमेल आईडी के साथ रजिस्टर है या नहीं है। अब आप में से बहुत सारे लोगों को ये नहीं पता होगा कि जो आपका एयरटेल का नंबर है वो आपके ईमेल एड्रेस के साथ रजिस्टर है या नहीं है। टेंशन आपको नहीं लेना है, सिंपली आपको करना क्या है, आपको थैंक्स के एप्लीकेशन को ओपन कर देना है। एंड जैसे ही आप इस एप्लीकेशन को ओपन करते हैं तो यहाँ पे लेफ्ट में ऊपर में आप देखेंगे आपको इस आइकन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस आइकन पर क्लिक करते हैं उसके बाद यहाँ पे टॉप में ऊपर में आपका अपना नाम और वहाँ पे मोबाइल नंबर आपको देखने को मिलेगा, उस पर आप टैप कर देंगे। जैसे ही आप वहाँ पे टैप करते हैं तो नीचे दोस्तों आप देखेंगे वहाँ पे आपको ईमेल आईडी का एक ऑप्शन देखने को मिलता है। अब देखिए बहुत सारे लोगों का यहाँ पे पहले से ईमेल आईडी डला होगा और वेरीफाई कंप्लीट हो गया होगा, उन लोगों के साथ कोई भी दिक्कत नहीं है। अब देखिए जिन लोगों के साथ यहाँ पे ईमेल आईडी डला हुआ नहीं है तो सिंपली आप वहाँ पे अपना एक ईमेल आईडी को डाल देंगे और वेरीफाई पे क्लिक करेंगे एंड अपना सबसे पहला जो स्टेप है वेरिफिकेशन कंप्लीट कर लेंगे। अब जैसे दोस्तों आपका ईमेल आईडी आपके मोबाइल नंबर से रजिस्टर कंप्लीट हो जाता है तो आपको एक नोटिफिकेशन भी देखने को मिल जाता है, यहाँ पर आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। अब दोस्तों मैं आपको बताता हूं कि अगर सच में आप अपने एयरटेल के फिजिकल सिम को esim में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको क्या स्टेप लेना होगा और ये काम आप अपने मोबाइल फ़ोन से घर बैठे कर सकते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको अपने एसएमएस बॉक्स को ओपन करना है और एक एसएमएस आपको करना होगा वन टू वन पे। जैसे ही आप वन टू वन पे एसएमएस करेंगे तो आपको एसएमएस पे लिखना क्या है, चलिए मैं आपको बता देता हूं। तो सिंपली आप लिखेंगे ई एस I am यानी esim लिखेंगे। उसके बाद आप एक स्पेस देंगे और स्पेस देने के बाद दोस्तों आपका जो रजिस्टर ईमेल आईडी है जो आपने अपने नंबर के साथ रजिस्टर किया है उस ईमेल आईडी को डालकर और सेंड कर देंगे।
अब जैसे ही आप सेंड करते हैं तो सामने से आपको रिस्पॉन्स देखने को मिलेगा और रिस्पॉन्स में ये आपको देखने को मिलेगा कि हमें आपका मैसेज रिसीव हुआ है और आपने रिक्वेस्ट किया है esim को चेंज करने के लिए, यानी जो आपका फिजिकल सिम था एयरटेल का आप उसको esim में कन्वर्ट करने के लिए हमें रिक्वेस्ट किए हैं और हमें आपका रिसीव हुआ है मैसेज। उसके बाद नीचे आप देखेंगे, आपको अगर कंफर्म करना है esim में आप सच में चेंज करना चाहते हैं तो नीचे आप देखेंगे 60 सेकंड के अंदर आपको वन टाइप करके मैसेज सेंड कर देना होगा। अब जैसे दोस्तों यहाँ पे वन टाइप करके मैसेज आप सेंड करेंगे तो फिर से आपको एक रिस्पॉन्स देखने को मिलेगा और एयरटेल कंपनी की तरफ से आपको ये यहाँ पे मैसेज देखने को मिलता है कि हम आपको जितना जल्दी हो सके शॉर्टली आपको रिकन्फर्म के लिए आपको कॉल करेंगे, यानी आपने जो रिक्वेस्ट किया है esim को चेंज करने के लिए तो उसके लिए हम आपको कॉल करेंगे। आपको अपना कंसेंट देना होगा कॉल पे, यानी आपको ये बताना होगा कि हाँ सच में मेरे को फिजिकल सिम को esim में कन्वर्ट करना है। तो वहां पे दोस्तों कॉल करने के बाद कंपनी आपसे ये पूछेगी कि क्या आप सच में अपने फिजिकल सिम को esim में कन्वर्ट करना चाहते हैं, तो सिंपली आपको उनको येस बोलना होगा। येस बोलने के बाद आपको एक और कंफर्मेशन वहां पे मैसेज देखने को मिलेगा। इस बार दोस्तों आपके ईमेल आईडी पे एक नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा एंड जब आप उस नोटिफिकेशन पे क्लिक करेंगे तो वहां पे आपको मैसेज के साथ साथ आपको एक क्यूआर कोड देखने को मिलता है। अब देखिए दोस्तों ये क्यूआर कोड आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्यूआर कोड होगा, क्योंकि जिस फ़ोन में आप अपने esim को एक्टिवेट करना चाहते हैं, मान के चलते हैं हम एक आईफोन में esim को एक्टिवेट करना चाहते हैं तो आईफोन को ओपन करेंगे एंड ओपन करने के बाद दोस्तों आप उनके सेटिंग में चले जाएंगे। सेटिंग में जाने के बाद मोबाइल डेटा में आप चले जाएंगे। मोबाइल डेटा में जाने के बाद दोस्तों वहाँ पे आपको esim चूज़ कर लेना होगा या फिर सेट प्लान चूज़ कर लेना होगा, उस पर आप क्लिक कर देंगे और सिंपली उस क्यूआर कोड को आप स्कैन कर लेंगे जो आपके रजिस्टर ईमेल आईडी पे आया हुआ होगा। जैसे ही आप उसको स्कैन करते हैं तो यहाँ पे आपके नए वाले फ़ोन पे आराम से आपका esim एक्टिवेट हो जाता है। अब दोस्तों esim को एक्टिवेट होने के लिए दो घंटे पूरे लगते हैं। दो घंटे के बाद ही दोस्तों आप उस esim से कॉल कर पाएंगे या आप इंटरनेट वगैरह का यूज़ कर पाएंगे। इसके दौरान दोस्तों आपका जो फिजिकल सिम था वो एक्टिव ही रहेगा। जैसे ही आपका esim स्टार्ट हो जाएगा उसके बाद आपका जो फिजिकल सिम है वो परमानेंटली डिसेबल हो जाएगा। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे बहुत सारे लोगों का डाउट होता है कि हमारा जो पहले का रिचार्ज था या हमारा जो पहले का प्लान था फिजिकल सिम में, अगर हम esim में कन्वर्ट होते हैं तो वो प्लान या वो रिचार्ज दोबारा से हमें वहीं से स्टार्ट होकर देखने को मिलेगा। तो जी हाँ दोस्तों, आपका जो भी प्लान पहले से था वही प्लान दोबारा से उसमें वही देखने को मिलेगा। आपका कोई भी वेस्टेज यहाँ पे नहीं होने वाला है या कोई भी आपको दिक्कत नहीं होगा। सो दोस्तों कुछ इस प्रकार से बहुत आसान तरीके से आप अपने घर बैठे मोबाइल फ़ोन से केवल मैसेज करके और क्यूआर कोड को स्कैन करके आप अपने एयरटेल के फिजिकल सिम को esim में कन्वर्ट कर सकते हैं। सो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा।
शेयर करिएगा दोस्तों के साथ, और चैनल पे आप नए हैं तो मेक श्योर नीचे आपको रेड कलर का बटन दिखेगा, उस पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। एक यहाँ पे मेरा आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपको फिजिकल सिम से esim Convert होने में कोई भी दिक्कत आती है, कोई भी आपको इशू होता है, तो नीचे हमें comment बॉक्स पर comment जरूर करिएगा, मैं आपके सारे सवालों का जवाब जरूर दूंगा और इनफैक्ट आपकी हेल्प भी करूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।